तो जैसा कि आपको पता है UGC NET के फॉर्म्स रिलीज हो गए हैं, फॉर्म फिलिंग शुरू हो गया है। थोड़ा डेट वगैरह देख लेते हैं कि फॉर्म फिल करने का डेट कब से शुरू हो रहा है, लास्ट डेट क्या है। तो आपको U G C net dot N T A dot A C dot in इस वेबसाइट पर आना है। आप इस पर डायरेक्टली क्लिक करो, ये नोटिफिकेशन आपके सामने आ जाएगा। इस नोटिस में क्लियर कट दिया हुआ है कि फॉर्म फिलिंग 20 अप्रैल से शुरू हो गया, जैसा कि आप पोर्टल पर चेक भी कर सकते हो, फॉर्म फिलिंग शुरू हो गया है। और लास्ट डेट फॉर्म फिलिंग के सबमिशन का है टेंथ मई। अगर फर्दर कोई डेट एक्सटेंड नहीं होता तो tenth May is the last date. और हाँ, इस बार एक बहुत जो इंपॉर्टेंट बात यह है कि पेपर ऑफलाइन होगा, ओएमआर मोड में होगा, पेन एंड पेपर मोड में ये एग्जाम होने वाला है इस बार। तो UGC NET JRF का एग्जाम जो ऑनलाइन होता है वो अब ऑफलाइन होगा। इनफैक्ट मैं आपको बताऊं, आखिरी ऑफलाइन पेपर हुआ था दिसंबर 2018 में, क्योंकि उस साल सबसे पहली बार मैंने UGC NET JRF qualify किया था, तो वो सबसे पहली बार मैं दिया था। और वो उस टाइम लास्ट टाइम ही था जब पेपर ऑफलाइन हुआ था। वापस से अभी फिर पेपर ऑफलाइन कराएंगे। तो ऑफलाइन पेपर में क्या होगा कि आपको एक बुकलेट मिल जाएगा, शुरुआत में पार्ट वन का क्वेश्चन रहेगा, फिर पार्ट टू का जो भी आपका सब्जेक्ट है, जो भी आपका सब्जेक्ट एक्सपर्टीज है, be it history, political science, education, कोई सा भी आपका जो पेपर टू होगा वो रहेगा, और पार्ट ए का जो आपका क्वेश्चन आता है वो रहेगा। दोनों का क्वेश्चन बुकलेट आपको दिया जाएगा। हो सकता है वो लोग आपको क्या करें, बीच में थोड़ा सा टाइम गैप दे दें कि मान लो पहले तुम पार्ट ए सॉल्व कर लो, फिर 10-15 मिनट बाद जो है दूसरा पेपर दें। तो इस तरह से करके पेपर फॉलो होता है ऑफलाइन वाले मोड में। पहले ही ऐसे ही होता था, लेकिन इस साल से पेपर अब आप वापस से O M R pen and paper mode में होगा, तो उसी हिसाब से आप प्रिपेयर रखेंगे। और ये बात ध्यान रखिएगा कि पेपर वन के बाद हो सकता है थोड़ा वो कुछ गैप दे, फिर आपको आपके सब्जेक्ट के हिसाब से आपको क्वेश्चन पेपर देखने के लिए मिलेगा। पेपर टू का जनरल कैंडिडेट्स के लिए फॉर्म फिलिंग का रेट है 1150 प्लस जो भी ट्रांजेक्शन चार्ज वगैरह बैंकिंग का लगे। जो ईडब्ल्यूएस वाले हैं, ओबीसी हैं 600, otherwise three twenty five rupees for other respective categories. और फॉर्म फिल करने के लिए यहाँ पर इन्होंने मेंशन कर रखा है कि इस वेबसाइट पर आप क्लिक करोगे तो यहाँ पर आपको देखने के लिए मिल जाएगा, ये वाला पेज आपके सामने आ जाएगा। अभी कंप्लीट फॉर्म फिलिंग प्रोसीजर का डिटेल बहुत जल्द आपको Delhi Bytes पर देखने के लिए मिल जाएगा। बाकी आप one of the best preparation, जैसा कि आपको पता है, पेपर वन चाहे आपका कोई सा भी सब्जेक्ट से पोस्ट ग्रेजुएशन हो, पेपर टू का आपका कोई सा भी सब्जेक्ट हो, पेपर वन इक्वली इंपॉर्टेंट होता है। और आप किसी भी सब्जेक्ट से पीजी कर रहे हो या कर चुके हो तो आपको पता है वही सब्जेक्ट आपका पेपर टू का बेसिकली होता है। तो उसमें आपसे केवल और केवल पेपर टू का क्वेश्चन पूछेगा और पेपर वन सबके लिए सेम होता है। तो ये जो पेपर वन का one of the best preparation at very low and affordable cost, इसमें मॉक टेस्ट वगैरह भी हम लोग प्रोवाइड करते हैं, नोट्स भी प्रोवाइड करते हैं, वीडियो लेक्चर सीरीज भी प्रोवाइड करते हैं। तो पेपर वन के लिए ना जो ये रिसोर्स मटेरियल दिया जाता है, इससे ज्यादा आपको कुछ करने की जरूरत नहीं है। जो भी पेपर वन का एरिया है, आप किसी भी सब्जेक्ट से पीजी की हो, कोई भी आपको UGC NET JRF का सब्जेक्ट हो, पेपर वन का ये जो मैं कंटेंट बता रहा हूं, देखो बहुत ज्यादा मेहनत करने की भी आवश्यकता नहीं है पेपर में वन में, और बहुत लाइटली इग्नोर करने वाली बात भी नहीं है, क्योंकि पेपर वन का मार्क्स ऐड होगा, टोटल 100 नंबर आपका पेपर वन से ऐड होगा। तो आपको इस बात को समझना होगा कि इंपॉर्टेंस देना है और इतना ज्यादा भी नहीं कि एकदम पेपर वन में ही डूब गए, क्योंकि आपका जो खुद का कोर सब्जेक्ट है उसमें ही आपको बहुत ज्यादा प्रिपेयर करना है। तो Delhi Bytes का पेपर वन का कंटेंट इस हिसाब से इतना पॉलिश्ड तरीके से तैयार किया गया है कि नोट्स भी हो, मॉक भी हो, और क्या कहते हैं उसमें कुछ कुछ वर्कशीट भी डाल दिया जाए, वीडियो लेक्चर के फॉर्म में भी बातों को समझा दिया जाए, सो दैट बहुत लो एंड अफोर्डेबल कॉस्ट पर और बहुत ही शॉर्ट और क्रिस्प तरीके से पेपर वन का one of the best preparation हो जाए। तो ये आप Delhi Bytes पर अवेल कर सकते हैं। इसको लेने के लिए आपको डीबी नेट टू ट्रिपल नाइन लिख करके इस नंबर पर व्हाट्सएप करना होगा, टू ट्रिपल नाइन का पेमेंट करना होगा। ध्यान दीजिएगा, ये पेमेंट कोड लिख करके सेंड करना बहुत जरूरी है, क्योंकि हम लोग वॉइस कॉल फैसिलिटी नहीं प्रोवाइड करते हैं। आप जब ये कोड लिख कर सेंड करोगे तो व्हाट्सएप हैंडलर को पता रहेगा कि आपको पेपर वन का जो भी लेक्चर कंटेंट वगैरह है वो सारा कुछ आपको चाहिए। जब आप टू ट्रिपल नाइन का पेमेंट का स्क्रीनशॉट सेंड करोगे व्हाट्सएप हैंडलर को, तो ये सारा जो डिटेल यहाँ पर आपके स्क्रीन पर मेंशन्ड है, ये व्हाट्सएप हैंडलर आपको 24 टू 48 आवर्स में प्रोवाइड कर देंगी। तो डीबी नेट टू ट्रिपल नाइन ये कोड लिख करके इस नंबर पर व्हाट्सएप करना है, 24 टू 48 आवर्स वेट करना है, पेमेंट करने के बाद पेमेंट सेटलमेंट के लिए 24 टू 48 आवर्स वेट करना है, बिना पैनिक किए कि मेरे साथ कोई फ्रॉड हो जाएगा, कुछ हो जाएगा, this amount is too less for any kind of fraud, तो आपको उसका चिंता नहीं करना है। और ये आपको बहुत लो कॉस्ट पर मिल जाए, यही रीजन है कि आपको व्हाट्सएप पर पेमेंट करवाया जाता है। तो बस ये कोड लिख करके सेंड कर दीजिए, व्हाट्सएप पर पेमेंट कर दीजिएगा। ये सारा रिसोर्स मटेरियल आपको Delhi Bytes के वेबसाइट पर एक्सेस दे दिया जाएगा। आराम से सारा लेक्चर सीरीज देख लीजिए, कंटेंट देख लीजिए, और हाँ, जो भी इसमें मॉक टेस्ट वगैरह है उस सबका एक्सेस आपको एक ही बार में दे दिया जाएगा। सभी सोशल मीडिया हैंडल्स के लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखे हैं। Do join them. God bless you all and best wishes.